तो साथियों नमस्कार, स्वागत है आप सबका आज के इस एपिसोड में। आशा करता हूं कि आप सब बहुत अच्छे होंगे। टीचर्स एकेडमी से मैं हूं डॉक्टर अम्बरीश। बहुत दिन बाद मुलाकात हो रही है ना, ऐसा लगता है जैसे अरसे बीत गए। तो आपसे मुलाकात जब नहीं होती है तो मन विचलित रहता है और जब मुलाकात हो जाती है तो दिल को ठंडक पहुंचती है। तो चलिए आज आपके लिए बहुत प्यारे प्यारे प्रश्न लेकर आया हूं और ये सारे प्रश्न राजभाषा से संबंधित। राजभाषा से संबंधित कम से कम तीन प्रश्न, यहां से तीन प्रश्न हूबहू आपके यहां पेपर में आएंगे। अगर हम टोटल प्रश्नों की संख्या की बात करें तो तीन प्रश्न यहां से आपके आने ही आने हैं, वो तय हैं। एक बार आप सब मुझे कमेंट करके बता दीजिए कि वीडियो ठीक चल रहा है, आवाज आप सबको मिल रही है, एक बार मुझे कंफर्म कर, ठीक है? ठीक है, सब कुछ ठीक चल रहा है। पहला प्रश्न, भाषा का उल्लेख संविधान के किस भाग में किया गया है? भाषा का उल्लेख संविधान के किस भाग में किया? आप सब जानते हैं यह प्रश्न बेहद आसान है ना, लेकिन मैं चाहता हूं कि सभी लोग जल्दी से अपना जवाब कमेंट बॉक्स में पेस्ट कर दें। तो भाग सत्रह में भारतीय संविधान में चौदह सितंबर उन्नीस सौ उनचास को भारत में हिंदी जो है वो राजभाषा के रूप में प्रतिष्ठित हुई और इसी वजह से हम मनाते हैं हिंदी दिवस। क्या मनाते हैं? हिंदी दिवस मनाते हैं इसी दिन। विश्व हिंदी दिवस, तो विश्व हिंदी दिवस जो मनाया जाता है वह मनाया जाता है दस जनवरी को। तो दस जनवरी को विश्व हिंदी दिवस मनाया जाता है और भारत में हिंदी दिवस चौदह सितंबर को मनाया जाता है। तो हम लोगों ने इसमें कई भाग किए हैं और आज जो ये है बहुत ही महत्वपूर्ण भाग है। प्रश्न संख्या दो पर चलते, सॉरी तीन। संविधान लागू होने के समय आठवीं अनुसूची में कितनी भाषाओं का उल्लेख किया गया था? चलिए, बहुत सारे लोग आ चुके हैं, सबका स्वागत करते हैं।
चलिए फटाफट दीजिएगा जवाब। तो जिस समय संविधान लागू हुआ उस समय कितनी भाषाएं थीं? बाईस, चौदह, अठारह या बीस? आपके ऑप्शंस। चलिए अब थोड़ा सा फास्ट फास्ट करते हैं, सभी लोग आ चुके हैं। तो प्रश्न संख्या दो, एक संविधान लागू होने के समय आठवीं अनुसूची में कुल कितनी भाषाएं थी? तो आप जानते हैं कि उस समय केवल भारतीय संविधान में चौदह भाषाओं को ही जगह दी गई, चौदह भाषाओं को जगह दी गई। इसके पीछे का कारण क्या था कि बाईस भाषाएं जो थीं, जो कि रीजनल लैंग्वेजेस थी भारत की, उनको राजभाषा के रूप में मान्यता नहीं दी गई, लेकिन कहा गया कि इन भाषाओं को भी हम सम्मान देंगे और इन भाषाओं को सम्मान देने के क्रम में ये भाषाएं सम्मानित हुई और इन्हें बाईस भाषाओं के रूप में न रख के चौदह भाषाओं के रूप में रखा गया संविधान जब लागू होता है। ठीक है, संविधान की किस अनुसूची में बाईस भाषाओं का उल्लेख किया गया है? संविधान की किस अनुसूची में बाईस भाषाओं का उल्लेख किया गया है? ठीक है, तो बाईस भाषाओं का जो उल्लेख किया गया है वो आठवीं अनुसूची में किया। उन्नीस सौ सड़सठ में उन्नीस सौ सड़सठ में सिंधी को जोड़ा गया। क्या जोड़ा गया? सिंधी। और जब सिंधी को जोड़ दिया गया तो इन भाषाओं की कुल संख्या कितनी हो गई? पंद्रह हो गई। और उसके बाद उन्नीस सौ बानवे में पुनः संशोधन किया गया संविधान में, कोंकणी, नेपाली और मणिपुरी, कोंकणी, मणिपुरी और नेपाली को भी इसमें सम्मिलित कर दिया। नेपाली को खसखुरा और गोरखाली के नाम से भी जाना जाता है, जो वहां की राजभाषा है नेपाल की। लेकिन भारत में भी इसे सम्मिलित कर लिया गया। कब किया गया? उन्नीस सौ बानवे में। दो हज़ार तीन में बोडो, डोगरी और मैथिली, बोडो, डोगरी, मैथिली और संथाली को शामिल कर लिया गया। यहां एक बहुत भ्रामक प्रश्न पूछा जाता है कि इनमें से कौन सी भाषा सम्मिलित नहीं है। तो यहां पर आपको याद रखना होगा कि अंग्रेजी इसमें सम्मिलित नहीं है। ये आपको जरूर याद रखना होगा कि अंग्रेजी इसमें सम्मिलित नहीं की। इक्कीसवां संविधान संशोधन द्वारा आठवीं अनुसूची में किस भाषा को जोड़ा गया? कई बार संविधान संशोधन किस नंबर का हुआ था यह भी आपसे प्रश्न पूछता है। तो इक्कीसवां संविधान संशोधन जब किया गया उसके तहत किस भाषा को जोड़ा गया? सिंधी, कोंकणी, मणिपुरी, नेपाली। तो यहां अभी अभी मैंने बताया था इक्कीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ सड़सठ, उन्नीस सौ सड़सठ में इक्कीसवां संविधान संशोधन करके सिंधी भाषा को जोड़ दिया गया। किसको जोड़ दिया गया? सिंधी भाषा को जोड़ दिया गया इक्कीसवां संविधान संशोधन करके। किस सन में? उन्नीस सौ सड़सठ। इकहत्तरवें संविधान संशोधन द्वारा आठवीं अनुसूची में किस भाषा को जोड़ा? कौन सा है? इकहत्तरवां। अब अभी अभी हमने इसकी चर्चा किया था। इकहत्तरवां संविधान संशोधन जो है वह उन्नीस सौ बानवे में आता है। इसकी डेट भी पूछी जा सकती है। उन्नीसवें में किस भाषा को जोड़ा गया? तो कोंकणी को भी जोड़ा गया, मणिपुरी को भी जोड़ा गया और नेपाली को भी जोड़ा गया। इस प्रकार से ऑप्शन आपका डी सही हो जाता है, उपयुक्त सभी। ठीक है। बानवेवां संविधान संशोधन द्वारा आठवीं अनुसूची में किस भाषा को जोड़ा गया? अब यहां आपको बताना है बानवेवां संविधान संशोधन। तो बानवेवां संविधान संशोधन किस वर्ष हुआ? तो बानवेवां संविधान संशोधन दो हज़ार तीन में हुआ और इसमें मैथिली, संथाली, डोगरी और बोडो जोड़ दिया गया। इस प्रकार से दो हज़ार तीन के बाद से बाईस भाषाएं हो गई। ये बाईस भाषाएं हिंदी की नहीं हैं, यह आठवीं अनुसूची में सूचित भारत की भाषाएं हैं। ठीक है।
संसद में प्रयोग की जाने वाली भाषा का उल्लेख संविधान के किस अनुच्छेद में? बहुत ही प्यारा सा प्रश्न है कि संसद में कौन सी भाषा का प्रयोग किया जाएगा, इसका उल्लेख कहां पर किया गया है? बहुत ही प्यारा सा सवाल है। संसद में प्रयोग की जाने वाली भाषा का उल्लेख कहां पर किया गया है? फटाफट बताइए, जल्दी से जवाब दीजिएगा। तो यहां पर एक ऐसा अनुच्छेद है, संसद किस में काम करेगा, तो संसद के कार्य जो बताए गए वो अनुच्छेद एक सौ बीस में बताए गए। इसमें बताया गया कि जो संसद है हिंदी या अंग्रेजी में होगा। अगर कोई सांसद हिंदी या अंग्रेजी में अपनी बात नहीं कर पा रहा है तो राज्यसभा का सभापति या लोकसभा का अध्यक्ष उसे अपनी मातृभाषा में बोलने की अनुमति दे सकता है। लेकिन यहां एक मजेदार बात है कि सभी भाषा में उसको बोलने का मौका नहीं दिया जा सकता, बस उन्हीं बाईस भाषाओं में ही कोई भाषा हो उसको ही मान्यता दी जा सकती है कि भैया आप अपनी बात को इस भाषा में रख सकते हो। संविधान लागू होने के पंद्रह वर्ष तक, संविधान लागू होने के पंद्रह वर्ष तक संसद कोई और नियम जब तक न बनाए तब तक इस तरह का अनुच्छेद लागू होगा और इसके बाद में अंग्रेजी को हटा दिया जाएगा। लेकिन शुरुआत से लेकर पंद्रह वर्ष तक संसद की जो कार्य भाषा होगी वो अंग्रेजी होगी। लेकिन अगर कोई सांसद अपनी बात को रीजनल लैंग्वेज में रखना चाहता है तो सभापति, चाहे राज्यसभा का हो या लोकसभा स्पीकर लोकसभा का हो, उससे अनुमति लेकर अपनी बात अपनी क्षेत्रीय भाषा में रख सकता है। ठीक है, राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन, राज्य विधानमंडल में प्रयोग की जाने वाली भाषा का उल्लेख संविधान के किस अनुच्छेद में किया गया है? देखिए, राज्य विधानमंडल यानी जो विधान परिषद वगैरह होता है, जैसे अपना यूपी राज्य है, बिहार राज्य है, झारखंड है, दिल्ली है, तो वहां पर कौन से के तहत ये भाषा का प्रयोग किया जाता है, तो ये आपको बताना है। <coughs> देखिए अब इसको कैसे याद रखेंगे। पिछले क्वेश्चन में जो हमारा सही जवाब था वो एक सौ बीस था, तो एक सौ बीस को कैसे याद रखेंगे? राज्यसभा या केंद्र, यहां लिख देते हैं संसद। संसद पहले आता है एक सौ बीस, लेकिन एक सौ बीस को ही अगर हम थोड़ा सा उलटफेर कर दें तो हमारा एक संख्या बन जाएगी दो सौ दस। इसी संख्या में अगर उलटफेर हम कर दें तो एक सौ बीस का क्या बन जाएगा, दो सौ दस बन जाएगा। तो दो सौ दस में वही बात की गई कि जो विधानमंडल है वह किस भाषा में कार्य करे। तो विधानमंडल की जो भाषा है उस राज्य में दो राज्य भाषाएं निर्धारित की गई, यानी प्रत्येक राज्य की दो राजभाषाएं हैं। जैसे आप उत्तर प्रदेश की बात करिए तो वहां एक तो हिंदी है, दूसरी उर्दू है। इसी तरीके से अगर आपसे पूछे किस राज्य की सेकेंड लैंग्वेज संस्कृत है, ध्यान समझिएगा, किस राज्य की सेकेंड लैंग्वेज जो है वो संस्कृत है, तो उत्तराखंड राज्य है जहां पर सेकेंड लैंग्वेज क्या है, संस्कृत है, और फर्स्ट लैंग्वेज क्या है, वो हिंदी। ठीक है, तो हर एक राज्य जो है वहां पर अपनी भाषा फर्स्ट और सेकंड लैंग्वेज के रूप में रख सकते हैं। यहां राइट आंसर हो जाएगा दो सौ दस में राज्य के विधानमंडल की भाषा का वर्णन है और एक सौ बीस में संसद की भाषा का वर्णन है। अगला प्रश्न, संविधान के किस अनुच्छेद में कहा गया है कि संघ की राजभाषा हिंदी और लिपि देवनागरी होगी और अंकों का रूप भारतीय अंकों का अंतरराष्ट्रीय रूप? तो बहुत आसान सा सवाल है। तीन सौ तिरालीस में तीन सौ तिरालीस एक के क में सब क्लॉज अगर पूछ ले तो तीन सौ तिरालीस एक के क में यह बात कही गई है कि संविधान में जो राजभाषा होगी संघ की, संघ क्या है, सेंट्रल गवर्नमेंट की जो राजभाषा होगी, और लिपि देवनागरी होगी और अंकों का रूप भारतीय अंकों का अंतरराष्ट्रीय रूप होगा, यानी रोमन गिनती का प्रयोग किया जाएगा, वन टू थ्री फोर का प्रयोग किया जाएगा, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ और दस। इस प्रकार से हिंदी गिनती का प्रयोग हम कहीं भी कार्यालयी उपयोग हेतु नहीं ले सकते हैं, हमें वन टू थ्री फोर इत्यादि का प्रयोग करना पड़ेगा, क्योंकि ये संविधान में ही इस बात को रखा गया है, संविधान में ही वर्णित।
पंद्रह वर्ष अर्थात उन्नीस सौ पैंसठ तक अंग्रेजी भाषा का प्रयोग किए जाते रहने की बात संविधान के किस अनुच्छेद में की गई है कि पंद्रह वर्ष तक जो है हम अंग्रेजी में ही काम करते रहेंगे, यह बात कहां की गई? तो उन्नीस सौ पचास से उन्नीस सौ पैंसठ तक इसकी बात पंद्रह वर्ष तक अंग्रेजी का प्रयोग होता रहेगा। बताइए, तो उसमें भी यही बात आई तीन सौ तिरालीस में, तीन सौ तैंतालीस में ही तीन सौ तैंतालीस में ही ये बात की गई कि भारत संघ की राजभाषा देवनागरी लिपि में होगी और हिंदी में लिखी जाएगी, हिंदी होगी देवनागरी लिपि में लिखी जाएगी, अंकों का रूप अंतरराष्ट्रीय होगा, लेकिन अंग्रेजी जो है वह कामकाज की भाषा के रूप में प्रयोग की जाती रहेगी। कितने वर्ष के लिए? पंद्रह वर्ष के। तो अगर आप देखें तो उन्नीस सौ पचास में संविधान लागू हुआ, पंद्रह वर्ष जोड़ दें तो यहां पर पैंसठ तक की बात की गई थी और यह संविधान के तीन सौ तिरालीस में ही ये बात कही गई। नेक्स्ट, हिंदी को राजभाषा का दर्जा कब मिला? हिंदी को राजभाषा का दर्जा कब मिला? तो ये आप सब जानते हैं, बहुत ही आसान सा है। चौदह सितंबर उन्नीस सौ उनचास को हिंदी को राजभाषा का दर्जा। संविधान के किस अनुच्छेद में उल्लेख है कि संविधान के प्रारंभ से पांच वर्ष की समाप्ति पर राष्ट्रपति द्वारा राजभाषा के संबंध में एक आयोग का गठन किया जाए? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, जल्दी से आप सब कमेंट करके जवाब दें।
चलिए तो देखते हैं इसमें कौन कौन सही जवाब दिया है। तो यहां पर जवाब जो आए हैं कि एम संयोगिता जी, रुद्रा जी, अरुणदीप जी, ललिता जी, संगीता जी, अमित जी, सीमा जी, जूली जी और सोनम यादव। चलिए तो ज्यादातर लोग जवाब कुछ डी दे रहे हैं और कुछ बी दे रहे हैं। संविधान के किस अनुच्छेद में प्रारंभ से पांच वर्ष तक समाप्ति पर, यानी कि संविधान के प्रारंभ से पांच वर्ष की समाप्ति राष्ट्रपति द्वारा राजभाषा के संबंध में एक आयोग का गठन किया, यानी संविधान लागू किया गया उन्नीस सौ पचास में, प्लस पांच वर्ष बाद उन्नीस सौ पचपन में एक राजभाषा आयोग का गठन किया जाएगा। और राजभाषा आयोग क्या करेगा? अपनी संस्तुतियां प्रस्तुत करेगा। किसको प्रस्तुत करेगा? तो तीन सौ तिरालीस में यह बात की गई, चौवालीस में, तीन सौ चौवालीस में बात की गई कि राष्ट्रपति पांच वर्ष के बाद, तो पहली बार जब वो आयोग का गठन करेगा राजभाषा का, तो वो पांच साल बाद करेगा, लेकिन दूसरी बार उसके बाद लगातार बार दस वर्ष बाद, दस वर्ष बाद वो राजभाषा आयोग का गठन करेगा। यानी पहली बार तो वो पांच वर्ष बाद करेगा, लेकिन दूसरी बार जब वो करेगा तो दस वर्ष बाद करेगा। ठीक है, हर दस वर्ष की समाप्ति पर राजभाषा आयोग का गठन करेगा। शासकीय प्रयोजनों के लिए हिंदी का अधिकाधिक प्रयोग हो, अंग्रेजी के प्रयोग पर निर्बंध न हो लोग, उच्चतम न्यायालय और उच्च न्यायालय की कार्यवाही में संघ की और राज्य की अधिनियमितताओं के अधीन बनाए रखने के लिए अधीनस्थ पाठों को प्रयोग की जाने वाली भाषा हो। ठीक है, और संघ की या एक से दूसरे राज्य में आपस में कम्युनिकेशन की भाषा क्या हो, ये सारी चीजें उसमें निर्धारित होंगी। तो राइट आंसर हो जाएगा थ्री डबल फोर। किससे संबंधित है? तो यह राष्ट्रपति द्वारा राजभाषा आयोग के गठन से संबंधित है, जिसमें राजभाषा आयोग का गठन कब किया जाएगा इसकी बात की गई है। ठीक है, तो पहला जो गठन होगा वो पांच साल बाद होगा और उसके बाद जो गठन होंगे वो हर दस वर्ष पर किए, यानी हर दस वर्ष की समाप्ति। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक राज्य और दूसरे राज्य के बीच होने वाले पत्र व्यवहार का उल्लेख संविधान के किस अनुच्छेद में? बहुत ही प्यारा सा प्रश्न है। पत्र व्यवहार जो होगा वह कहां होगा और किस तरीके से होगा? देखिए तीन सौ तिरालीस से तीन सौ इक्यावन तक ये बात की गई।
राजभाषा नियम उन्नीस सौ छिहत्तर, राजभाषा नियम उन्नीस सौ छिहत्तर, राजभाषा अधिनियम अधिनियम में कुल बारह नियम हैं। आपसे पूछा भी जा सकता है कि भाई बता दीजिए कि राजभाषा अधिनियम जो है उन्नीस सौ छिहत्तर वाला, उसमें कुल कितने नियम हैं, तो आप बताएंगे किसमें कुल बारह नियम। और इसमें पत्र व्यवहार के लिए तीन वर्ग बनाए गए। कितने वर्ग बनाए गए? क वर्ग, ख वर्ग और ग वर्ग। तीन वर्ग निर्धारित किए गए। क वर्ग जो है इसमें कहा गया कि पत्र व्यवहार जो किया जाएगा वो हिंदी भाषा में ही किया जाएगा, और इसमें राज्य बताए गए उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, राजस्थान, बिहार, हिमाचल, हरियाणा और दिल्ली। यानी केंद्र को अगर कभी आवश्यकता पड़ती है तो इन राज्यों से वो किस भाषा में पत्र व्यवहार करेगा, तो अगर कभी आवश्यकता पड़ती है सेंट्रल गवर्नमेंट को कि इन राज्यों से बात करे तो इन राज्यों से वो हिंदी में पत्र लिखकर बात करेगा। लेकिन ख श्रेणी के जो राज्य हैं उसमें द्विभाषिक नीति अपनाई गई। पूछा जाता है कि द्विभाषिक नीति कितने राज्यों पर लागू होती है और द्विभाषिक नीति जो है वह किस वर्ग में आते हैं, तो हिंदी वर्ग क है और द्विभाषिक वर्ग की जो नीति है वो ख पर लागू होती है। पंजाब, गुजरात, महाराष्ट्र, पंजाब, गुजरात, महाराष्ट्र, अंडमान और निकोबार द्वीप समूह और चंडीगढ़। यानी जहां लोग थोड़े बहुत हिंदी को लेकर अवेयर हैं, थोड़ी बहुत हिंदी जानते हैं लेकिन हिंदी का प्रयोग उतना नहीं करते हैं, तो वहां आप द्विभाषिक नीति अपनाएंगे। अंग्रेजी और हिंदी दोनों में ही आपको पत्र लिखने पड़ेंगे। पंजाब, गुजरात, महाराष्ट्र, अंडमान निकोबार द्वीप समूह और चंडीगढ़।
ये द्विभाषिक नीति अपनाई जाएगी। तीसरे तरह के जो राज्य निर्धारित किए गए उनको ग श्रेणी में रखा गया और इनको कहा गया कि भाई इनका पत्र व्यवहार हिंदी में न किया जाए, तो इनका पत्र व्यवहार अगर केंद्र को इनसे बात करनी होगी पत्र माध्यम से तो वह अंग्रेजी में ही बात कर सकते हैं। आप समझिएगा कि कितना ज्यादा अंग्रेजी को लेकर यहां पर स्पष्टता नहीं है। तो हम यह भी नहीं कर सकते कि पूरे देश में हिंदी जो है राजभाषा के तौर पर प्रतिष्ठित है। तो जो ग तरीके के राज्य हैं, यानी जो हिंदी भाषी राज्य नहीं है या हिंदी जहां ना के बराबर बोली जाती है, पश्चिम बंगाल, उड़ीसा, पश्चिम बंगाल, उड़ीसा, पूर्वोत्तर और द्रविड़ क्षेत्र, यहां की जो भाषा होगी, इन, जो हम इनसे बात करेंगे, सेंट्रल गवर्नमेंट को अगर इनसे बात करना पड़ा तो वो किस भाषा में बात करेंगे, तो अंग्रेजी में बात करेंगे। यही राज्य जो हैं हिंदी का सपोर्ट भी किए हैं और यही राज्य हिंदी का विरोध भी करते हैं। तो सबसे ज्यादा जो विरोधी लहर आती है वो कहां से आती है? ग क्षेत्र के राज्यों से आती है। ग क्षेत्र के राज्य पश्चिम बंगाल, उड़ीसा, पूर्वोत्तर क्षेत्र के मणिपुर वगैरह जो राज्य हैं और द्रविड़ परिवार के तमिल, तेलुगु, कन्नड़, मलयालम, ये जो क्षेत्र हैं यह ग क्षेत्र के अंतर्गत आते हैं। तो ग क्षेत्र अंग्रेजी करता है, ख क्षेत्र द्विभाषिक नीति करता है, क क्षेत्र हिंदी की बात करता है। और आज का जो प्रश्न था कि किस अनुच्छेद में इसकी बात की गई है, तो राइट आंसर हो जाएगा आपका थ्री फोर सिक्स। पत्र व्यवहार की जो बात की जाती है वो अनुच्छेद तीन सौ छियालीस में की जाती है। तो राइट आंसर हो जाएगा आपका डी। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस राज्य द्वारा राज्य की दूसरी भाषा घोषित करने का उपबंध संविधान के किस अनुच्छेद? यानी कोई भी स्टेट अपने राज्य की सेकेंड स्टेट लैंग्वेज अगर घोषित करना चाहे तो वह किस अनुच्छेद के तहत कर सकती है? मान लीजिए अगर यूपी में, उत्तर प्रदेश में बाबा जी को यह लगे कि भाई यहां की जो सेकेंड लैंग्वेज है अब मैं संस्कृत घोषित कर दूंगा, अब मैं संस्कृत घोषित कर दूंगा, जैसे उत्तराखंड में सेकंड लैंग्वेज है संस्कृत, बाबा जी को भी लगे कि जाइए उत्तर प्रदेश में संस्कृत सेकंड लैंग्वेज होनी चाहिए, उर्दू को हटाओ। उर्दू क्या है, अभी सेकंड लैंग्वेज है। अकबर ने उसे सेकंड फर्स्ट लैंग्वेज फारसी को रखा था, फिर बाद में उसको हटा दिया गया। अभी उत्तर प्रदेश में सेकंड लैंग्वेज उर्दू है। बाबा जी को लगे कि नहीं हटाओ। तो किस संविधान के उपबंध से उसमें वो परिवर्तन कर सकते हैं, ये आपका सवाल है। तो देखिए कोई भी राज्य जो है वह किसके तहत कर सकता है, तीन सौ सैंतालीस के तहत। अगर राज्य का पर्याप्त भाग, राज्य की जनसंख्या का पर्याप्त हिस्सा ये मांग करे कि ऐसा है बाबूजी अब हमको इस भाषा के विषय में अच्छी जानकारी हो गई है, तो हमें राष्ट्रपति जो है राज्य में सर्वत्र किसी भाषा में शासकीय प्रयोजन के लिए उस भाषा के मान्यता का उपबंध जारी कर सकता है। राज्य मांग करेगा लेकिन उसे अनुमति कौन प्रदान करेगा, राष्ट्रपति प्रयोग का जो है पास ये शक्तियां होंगी, लेकिन राज्य की अधिकतर जनसंख्या के द्वारा ये मांग होनी चाहिए, तभी ये हो सकता है। तो राइट आंसर हो जाएगा थ्री फोर सेवन, ठीक है, three four seven. A K forty seven होता है तो थ्री फोर सेवन याद रखिएगा कि दूसरी भाषा कौन सी निर्धारित होगी, तो बंदूक तान की होगी। बंदूक तानने वाला कौन सा अनुच्छेद है, थ्री फोर सेवन। दूसरी भाषा ए के फोर्टी सेवन सटाने के बाद होगी, ठीक है। कैसे याद रहेगा कि ए के फोर्टी सेवन जो है वो सटाने के बाद three four seven, three four seven में फोर्टी सेवन याद रखिएगा। तो ये जब सटा देंगे कनवा के पास तो कहेंगे कि सेकंड लैंग्वेज कौन सी होगी। तो खोपड़िया में जब सटाएंगे ए के फोर्टी सेवन यानी थ्री फोर सेवन, तो सेकंड लैंग्वेज कौन सी होगी ये निर्धारित करने की शक्तियां मिल जाएंगी। ये ऐसे ट्रिक से आप याद कर सकते हैं। उच्च न्यायालय और उच्चतम न्यायालय की भाषा का उपबंध संविधान के किस अनुच्छेद? बहुत ही प्यारा सा सवाल है। उच्च न्यायालय और उच्चतम न्यायालय की भाषा क्या होगी बताइए। जब संविधान लागू हुआ, कब लागू हुआ? उन्नीस सौ पचास। उसमें कहा गया भैया ऐसा है कि जब तक संसद इस पर नियम नहीं बना देती तब तक उच्च न्यायालय और उच्चतम न्यायालय की भाषा जो होगी वो अंग्रेजी ही होगी।
ये भारत जैसे हिंदी भाषी राज्य के लिए सबसे दुखद बात कि एक गरीब किसान, एक आम व्यक्ति जब सुप्रीम कोर्ट जाता है, हाई कोर्ट जाता है, तो वह अपना ऑर्डर भी नहीं पढ़ पाता, हिंदी भाषा में उसका ऑर्डर नहीं निकलता। अब तो कुछ जज ऐसे हैं जो अपने विशेष आग्रह पर वो हिंदी भाषा में ऑर्डर दे रहे हैं, लेकिन संविधान ने कहा कि जब तक संसद नियम नहीं बना देता तब तक अंग्रेजी ही उच्च न्यायालय और उच्चतम न्यायालय की भाषा होगी। लेकिन किस अनुच्छेद में? तीन सौ अड़तालीस में यह बात कही। किसी राज्य का राज्यपाल राष्ट्रपति की पूर्व सहमति से उस उच्च न्यायालय की कार्यवाहियों में हिंदी भाषा के प्रयोग को या उस राज्य के शासकीय प्रयोजनों के लिए प्रयुक्त किसी भाषा के प्रयोग को प्राधिकृत कर सकता है। लेकिन यह निर्दिष्ट है कि जितनी डिक्रियां दी जाएंगी वो सब अंग्रेजी भाषा में ही दी जाती रहे। कोई राज्य अगर चाहे कि भाई ऐसा कि हमारे यहां उड़िया में आदेश आने लगे, तो उड़ीसा के जो राज्यपाल हैं वो राष्ट्रपति से कहेंगे कि महोदय इसमें हम परिवर्तन चाहते हैं। फिर क्या होगा कि वहां का जो ऑर्डर है वो उड़िया में भी उपलब्ध हो जाएगा, लेकिन अंग्रेजी के साथ उपलब्ध। ठीक है, तो ये तीन सौ अड़तालीस बहुत महत्वपूर्ण है, तीन सौ अड़तालीस। ठीक है, थ्री फोर एट कैसे याद रहेगा? कहते हैं एक से बढ़ के एक दिखानी, गाना सुना है ना, तो यहां ऐसे याद रखना कि एक से बढ़कर एक, तीन से बढ़ के चार और चार का दूना आठ, यानी उच्च न्यायालय और इससे भी बढ़कर सर्वोच्च न्यायालय, यानी एक से बढ़कर एक है यहां पर। तो बस ऐसे याद रखना है, एक से बढ़कर चार और इससे बढ़कर आठ, तो तीन चार और आठ, तीन से में जोड़ेंगे एक चार हो जाएगा और चार में दो गुना करेंगे आठ हो जाएगा, यानी उच्च न्यायालय से सर्वोच्च न्यायालय दो गुना होता है। ये ट्रिक हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट, राजभाषा संबंधी कोई भी विधेयक राष्ट्रपति की पूर्व मंजूरी के बिना पेश नहीं किया जा सकता और राष्ट्रपति भी आयोग की सिफारिशों पर विचार करने के बाद ही मंजूरी दे सकेगा। संविधान के किस अनुच्छेद में इस बात का उल्लेख है? ठीक है, देखिए राष्ट्रपति की अनुमति हर हाल में आवश्यक होगी ही होगी, बिना उसकी अनुमति से कुछ काम नहीं हो सकेगा।
अब यहां देखिएगा तीन सौ उनचास, तीन सौ उनचास, थ्री फोर नाइन, तो तीन सौ उनचास में कहा गया कि संविधान लागू होने के पंद्रह वर्ष तक तो इसमें किसी को हाथ नहीं लगाने देंगे, अंग्रेजी का प्रयोग होता रहे। पंद्रह वर्ष बाद राष्ट्रपति अगर चाहे और कोई राज्य अगर चाहता है या अधिक से अधिक लोग चाहते हैं तो हम इस पे विचार करेंगे, लेकिन राष्ट्रपति का अनुमोदन होना चाहिए और राष्ट्रपति के अनुमोदन के साथ साथ संसद भी विधि द्वारा स्थापित उसे, तो राष्ट्रपति की अंतिम मुहर लगेगी और उसमें संसद भी रहेगा। ये बात तीन सौ उनचास, तीन सौ उनचास में कही गई है। ठीक है, तो तीन सौ उनचास में ये होगा। हम तीन सौ तिरालीस से शुरू करें, तीन सौ तिरालीस, चौवालीस, पैंतालीस, छियालीस, सैंतालीस, अड़तालीस, उनचास, उनचास, पचास, फिर इक्यावन, इक्यावन पे खत्म हो जाता है। लेकिन यानी कि खत्म होने से थोड़ा सा पहले, जैसे शुरुआत में कह दिए कि भैया पंद्रह साल तक अंग्रेजी रहेगी तीन सौ तिरालीस में, लेकिन जब खत्म होते होते ढांढस बंधाए उनचास में आके, यार घबराओ नहीं सर, तुम्हारा राष्ट्रपति कह देगा ना तो बदल दिया जाएगा, कोई टेंशन नहीं। तो कैसे याद रखना है कि उनचास में ये बात आके उन्होंने कह दिया कि भाई अगर आपका राष्ट्रपति राजी हो जाएगा तो आप इसको परिवर्तित कर सकते हो, हमने इतनी छूट आपको दे दी है, लेकिन पंद्रह वर्ष तक आप इसमें हाथ नहीं लगा सकते। तो तीन सौ उनचास। भाषाई अल्पसंख्यक वर्गों के लिए प्राथमिक स्तर पर मातृभाषा में शिक्षा की सुविधा उपलब्ध कराई जाए, इस बात का उल्लेख संविधान के किस अनुच्छेद? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। क्यों मोस्ट इंपॉर्टेंट है? कारण यह है कि यह राष्ट्र राजभाषा में मातृभाषा की बात की गई। और देखिए होता यह है कि भाषाई अल्पसंख्यक वर्गों के लिए प्राथमिक स्तर पर, अब देखिए जो छोटा सा बच्चा होता है वो सबसे अधिक बात अपनी माता की समझता है, और माता की बात भी कैसे समझता है, जो रीजनल लैंग्वेज में है, माता उसको उसमें समझाती है। अब एक हमारे मित्र हैं जो केवल शहर में रहे, उन्होंने कभी गांव नहीं देखा, उनकी नियुक्ति हो गई प्राइमरी में किसी गांव में। तो वहां क्या हुआ कि दो बच्चे आपस में लड़ाई किए और दोनों बच्चों ने आके कंप्लेन किया कि सर ये मुझे गाली दे रहा था। उन्होंने कहा क्या गाली दे रहा था? तो एक ने बताया कि सर हमको कह रहा है कि तू घूरे के लत्ता है या। क्या कहा? घूरे के लत्ता। अच्छा, कहा तुमने क्या कहा? तो दूसर का बता रहा है कि सर हमको गाली दे रहे थे और कह रहे थे तुम छौना हो, तो आर मुंह छौना के जैसे है।
एक ने कहा कि तुम्हारा मुंह छौना के जैसे है और एक ने कहा कि तुम घूरे के लत्ता हो। हमारे मित्र जो है घूरे के लत्ता तो थोड़ा बहुत समझ पाए, लेकिन वो छौना जान ही नहीं पाए कि ये छौना होता क्या है। तो जो कनेक्टिविटी है वो रीजनल लैंग्वेज में, मातृभाषा में होती है। छौना का मतलब आप सब जानते हो तो बताएं। तो भाषाई अल्पसंख्यक जो हैं, यानी कि जो बहुत छोटी छोटी भाषाएं हैं, छोटे छोटे समूह हैं, वो कैसे अपनी भाषा में प्राथमिक शिक्षा दें तो उनकी शिक्षा हो सके, आम लोगों तक ये बात पहुंच सके, इसलिए बात की गई। तो ये जो है प्रत्येक व्यक्ति की शिकायत को दूर करने के लिए संघ या राज्य के अधिकारी या प्राधिकारी यथास्थिति संघर्ष में राज्यों की प्रयोग होने वाली भाषा का अभ्यावेदन देने के हकदार होंगे। भाषाई अल्पसंख्यक वर्गों के लिए राष्ट्रपति एक विशेष अधिकारी की नियुक्ति करेगा। यह अधिकारी उस वर्ग के भाषाई हितों में रक्षापायों से संबंधित राष्ट्रपति को प्रतिवेदन देगा, राष्ट्रपति से संसद में रखवाएगा और संबंधित राज्यों की सरकारों को भी भिजवाएगा। तो तीन सौ पचास में यह बात की गई। किसमें बात की गई? तीन सौ पचास में। छौना का मतलब होता है सुअर का बच्चा। अब सुअर का बच्चा कहता तो अलग से समझ में आता कि भाई हमको सुअर का बच्चा कह रहा है, लेकिन छौना कह रहा था तो भाई साहब को समझ में नहीं आया कि छौना क्या है। तो बच्चे तो इसी तरह से जो रीजनल लैंग्वेज में आए, आप सबकी अगर नियुक्ति होगी किसी गांव के स्कूल में तो गांव से बच्चा वो सीधे आपसे परिष्कृत मानक भाषा हिंदी का प्रयोग थोड़ी करेगा, वो रीजनल लैंग्वेज लेके आएगा। अब जिस क्षेत्र में जाएंगे, बुंदेली क्षेत्र में जाएंगे तो बुंदेली लैंग्वेज आपके सामने लेके आएगा। तो गवर्नमेंट भी यही चाहती है, संविधान भी यही चाहता है, सी डी पी भी यही चाहता है कि रीजनल लैंग्वेज में प्राथमिक शिक्षा दी जाए। और संविधान में भी इसकी बात की गई है कि भाषाई अल्पसंख्यक जो है तीन सौ पचास में उनको संरक्षण प्राप्त है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, भाषाई अल्पसंख्यक वर्गों के लिए विशेष अधिकारी की नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा की जाए, इस बात का उल्लेख संविधान के किस अनुच्छेद? अभी भी हम लोगों ने चर्चा किया तीन सौ पचास। नेक्स्ट क्वेश्चन, भाषा विषयक उपबंध किसमें किया गया है? भाषा विषयक तो ये तो बहुत आसान सा सवाल है, अभी ये लोग हम लोग उसी की ही चर्चा कर रहे हैं। भाषा विषयक उपबंध किया गया है, किसमें किया गया है? ठीक है, तो अनुच्छेद एक सौ बीस में, अभी अभी मैंने बताया, रिकैप करवा देता हूं। तो एक सौ बीस में क्या है? संसद है, दो सौ दस विधानमंडल की भाषा है। आठवीं अनुसूची बाईस भाषाएं हैं। अनुच्छेद तीन सौ तिरालीस से तीन सौ इकतालीस तक राजभाषा है। अब ये देखिए कि आपको पूरा याद रखना होगा, यहां से प्रश्न पूछा जाएगा तो, तो आपको अनुच्छेद एक सौ बीस याद रखना होगा, दो सौ दस याद रखना होगा, आठवीं अनुसूची तीन सौ तिरालीस से तीन सौ इक्यावन, यानी उपयुक्त सभी। उन्नीस सौ पचपन में जो पहला राजभाषा आयोग गठित हुआ वो किसकी अध्यक्षता में हुआ? ये बहुत महत्वपूर्ण है, कई बार राजभाषा आयोग से संबंधित भी प्रश्न पूछा गया। तो पहला राजभाषा आयोग जो गठित हुआ वो बीजी खेर की अध्यक्षता में हुआ। ठीक है, किसकी अध्यक्षता में हुआ ये कई बार क्वेश्चन पूछा गया है, तो बीजी खेर की अध्यक्षता। राष्ट्रपति उस समय राजेंद्र प्रसाद थे। उन्नीस सौ पचपन में बाल गंगाधर खेर, कई बार इनका पूरा नाम पूछ लिया जाता है, बाल गंगाधर खेर। और उस समय राष्ट्रपति कौन था यह भी प्रश्न पूछा जाता है, तो उस समय राष्ट्रपति थे राजेंद्र प्रसाद। तो राजेंद्र प्रसाद उस समय राष्ट्रपति थे और बाल गंगाधर खेर की अध्यक्षता में राजभाषा आयोग का गठन किया। पूछा जाता है कि जब ये राजभाषा आयोग का गठन किया गया तो उसमें सदस्य कितने थे? तो सदस्यों की संख्या कितनी थी? इक्कीस थी, यानी कुल इक्कीस सदस्य थे। सदस्यों की संख्या भी आपको याद रखना। ये जो पचपन में आया राजभाषा आयोग, इसने अपना जो प्रतिवेदन है कब सौंपा? एक साल बाद उन्नीस सौ छप्पन में इसने अपना प्रतिवेदन सौंपा। लेकिन यह प्रतिवेदन संसद में कब रखा गया? तो उन्नीस सौ सत्तावन में रखा गया। पचपन में पचपन में क्या रखा गया? राजभाषा आयोग का गठन हुआ। एक साल बाद उसने अपना पूरा काम सौंपा छप्पन में, और जो काम उसने सौंपा छप्पन में वो ठीक एक साल बाद उन्नीस सौ सत्तावन में संसद के समक्ष रखा गया। ठीक है, उन्नीस सौ सत्तावन में संसदीय राजभाषा समिति का गठन किसकी अध्यक्षता में किया गया?
फिर जो उन्नीस सौ सत्तावन में गोविंद बल्लभ पंत, ठीक है, जिनका नाम क्या था, जीवी पंत था, गोविंद बल्लभ पंत, गोविंद बल्लभ पंत, उन्नीस सौ सत्तावन यानी ठीक दो साल बाद संयुक्त संसदीय राजभाषा समिति का गठन। यानी एक तो राजभाषा आयोग का गठन हुआ था, उसने एक साल बाद अपना पूरा काम करके दिया छप्पन में, सत्तावन में संसद के सामने गया। अब संसद में भी एक समिति गठित की जानी थी कि राजभाषा आयोग ने जो काम करके दिया है उस पर कुछ निर्णय लिया जा सके, तो उसके निर्णय के लिए एक और समिति का निर्माण किया गया जिसकी अध्यक्षता जीबी पंत ने किया था। संयुक्त संसदीय राजभाषा समिति का गठन किया गया। अब इसमें भी पूछा जाता है कि जो संसद में समिति आई, संसद में संयुक्त समिति जो गठित की गई उसमें कितने सदस्य थे? तो आप जानते हैं कि संसद जो होता है उसमें दो भाग होते हैं, एक तो आपका लोकसभा है और दूसरा राज्यसभा। राज्यसभा स्थायी होता है, लोकसभा अस्थायी होता है, इसका विघटन होता रहता है। लोकसभा में अधिक सदस्य होते हैं, राज्यसभा में कम होते हैं। तो टोटल सदस्य तीस थे इस समिति में, जो कि गोविंद बल्लभ पंत की अध्यक्षता में बनी थी। तो तीस सदस्यों में बीस सदस्य लोकसभा के थे और दस सदस्य जो थे राज्यसभा के थे, और बीस और दस मिलाकर तीस टोटल सदस्यों की संख्या थी जो कि संसद में बनाया गया था। राजभाषा का जो आयोग ने गठित करके अपना नियम या जो भी संस्तुतियां दी थी उस पर निर्णय लेने की। ठीक है। अब जब ये उन्नीस सौ सत्तावन में संसद के तहत जो है बल्लभ पंत के निर्देशन में ये समिति आई, इसने अपना प्रतिवेदन कब प्रस्तुत किया? तो इसने अपना प्रतिवेदन प्रस्तुत करने में दो साल का समय लगा दिया। यानी कि संसद के द्वारा जो समिति गठित की गई थी तीस लोगों वाली, इसको पहुंचाने में कितने साल लग गए? उन्नीस सौ उनसठ, यानी दो साल। एक बार फिर से समझ लेते हैं। सबसे पहले बीजी खेर की अध्यक्षता में सन उन्नीस सौ पचपन में एक गठन किया गया राजभाषा आयोग, प्रथम अध्यक्ष। राजभाषा आयोग का गठन हुआ, उसने अपना काम किया और अपना काम सौंपा छप्पन में। छप्पन में जो काम सौंपा गया उस काम को संसद में रखा गया सत्तावन में। संसद में जब सत्तावन में रखा गया तो उसकी अध्यक्षता समिति बनी। तो उस समिति में आ, कितने सदस्य थे? तीस सदस्य थे, बीस लोकसभा से, दस राज्यसभा से। उन्होंने अपना जो काम किया उसको दो साल बाद पूर्ण किया, अर्थात उन्नीस सौ उनसठ में उन्होंने अपना कार्य पूर्ण किया। ठीक है।
अब एक चीज और इसमें छूट गई, जब बाल गंगाधर तिलक ने आ, ये बीजी खेर ने अध्यक्षता की थी तो उस समय इक्कीस सदस्य थे, और संसद ने जब अध्यक्षता की जीबी पंत के माध्यम से तो उसमें सदस्यों की संख्या तीस। ठीक है, तो एक बार मैं फिर से आपको याद करा देता हूं, कभी आप सबका न भूले। ठीक है, चलिए, सबसे पहले पचपन, एक गाना है पचपन, उम्र है पचपन लेकिन दिल है बचपन का। तो उम्र पचपन की लेकिन दिल है क्या? बचपन का। तो पचपन साल में यानी कि बुढ़ौती में लोगों को लगा कि चलो यार हिंदी का उद्धार करते हैं। क्या किए कि पचपन में, उन्नीस सौ पचपन में यानी कि बुढ़ौती में उन्होंने कहा कि चलो यार हिंदी का उद्धार करते हैं। हिंदी का उद्धार करने के लिए वो घूमने लगे कि किसको यार ढूंढा जाए। तो एक व्यक्ति था जो खेर था। क्या था? खेर रहा था। खेर का मतलब खेल रहा था, ठीक है, बिजी खेर। तो प, ब, दिल है पचपन, उम्र है पचपन की लेकिन दिल है बचपन का। तो पचपन में एक व्यक्ति बचपन जैसा था और क्या कर रहा था? खेर रहा था, यानी बिजी खेर खेल रहा था। तो उसने कहा भाई राजभाषा के लिए कुछ कर दो। उसने कहा ठीक है कर देंगे। तो उसने अपना काम चालू किया, लेकिन उसको एक साल लग गया, पचपन से उन्नीस सौ छप्पन लग गया। उन्नीस सौ छप्पन ने उसने अपना काम कहा कि लीजिए राष्ट्रपति जी, ये मैंने अपना काम आज पूरा कर दिया, आप लीजिए। तो राष्ट्रपति महोदय को उन्होंने अपना काम दे दिया। राष्ट्रपति के शाबाश बेटा, बहुत अच्छा। राष्ट्रपति ने क्या किया, ये काम उसमें अपनी नोटिंग लगाकर उन्नीस सौ सत्तावन में उन्नीस सौ सत्तावन में कहां दे दिया? संसद के समक्ष रख दिया। कहां रख दिया? संसद के समक्ष। अब भाई संसद के समक्ष जब ये बात रखी गई तो हुआ कि संसद अब क्या करे। संसद के ने कहा कि भाई मैं अकेले कोई काम नहीं कर सकता। तो उन्होंने कहा कि ऐसा है कि अकेले नहीं कर सकते तो हम आपका सहायता करेंगे। तो खेर साहब क्या थे, इक्कीस लोगों के साथ खेल रहे थे। कितने लोगों के साथ? इक्कीस लोगों के साथ। अब जब ये संसद में बात आई तो यहां पर किसको नियुक्त किया गया? सत्तावन में पंत जी को निर्धारित कर दिया गया कि आप काम देखें, और इनको तीस लोगों की एक टीम दे दी गई कि भैया ऐसा है कि तीस लोग आपके साथ होंगे, आप काम देखिए। तो तीस लोगों के साथ इन्होंने काम शुरू किया और दो साल तक अथक मेहनत किया और उन्नीस सौ उनसठ में इन्होंने अपना पूरा काम पूरा कर लिया। यानी कब इनका कार्य पूरा होता है? उन्नीस सौ उनसठ में।
और जब ये काम हो गया उन्नीस सौ उनसठ में, तो राष्ट्रपति बहुत खुश हुए, कहे वाह बेटा बहुत अच्छा कार्य किया, मजा आ गया। अब जब तुम लोगों ने इतना अच्छा काम कर दिया है तो मेरा निर्णय सुन लो। तो राष्ट्रपति जी ने उन्नीस सौ उनसठ में जो संसद के द्वारा तीस सदस्यों के द्वारा जो काम किया गया, उस काम से खुश होकर उन्होंने दो स्थायी आयोगों की स्थापना की। क्या किया? दो स्थायी आयोग बना दिए। चलो भाई, आप लोगों ने इतना सारा मेहनत किया था, बीजी खेर जी ने मेहनत किया, फिर पंत जी ने मेहनत किया, इक्कीस लोगों की टीम ने मेहनत किया, फिर तीस लोगों की टीम ने मेहनत किया, पचपन से छप्पन, छप्पन से सत्तावन, सत्तावन से उनसठ, तो अब आप लोगों के मेहनत को फल देने का काम आ गया है। तो उन्नीस सौ उनसठ में राष्ट्रपति जी ने कहा कि हम इस पे अब दो स्थायी आयोग का गठन कर देंगे कि आप लोगों ने जो भी काम किया है उससे ये लगता है कि हम कुछ काम करें। अब दो आयोग को गठित करने में दो साल लग गए, यानी उन्नीस सौ इकसठ का समय आ गया कि उन्नीस सौ इकसठ में दो आयोगों का गठन राष्ट्रपति महोदय ने कर दिया। राष्ट्रपति महोदय ने जब दो आयोगों का गठन किया तो ये दो आयोग दो मंत्रालयों के अधीन थे। तो एक क्या था? शिक्षा मंत्रालय के अधीन था। शिक्षा मंत्रालय, उनको लगा कि शिक्षा में भी कई समस्याएं हैं भाषा को लेकर, तो एक आयोग तो शिक्षा मंत्रालय के तहत था और एक मंत्रालय था विधि मंत्रालय। ठीक है, कि जो हमारा न्याय प्रणाली है उसमें भी कई समस्याएं थी, तो एक शिक्षा मंत्रालय के अधीन हो गया और एक आपके विधि मंत्रालय के अधीन हो गया। राजभाषा विधायी आयोग, ठीक है, राजभाषा विधायी आयोग, राजभाषा विधायी आयोग जो हुआ वह विधि मंत्रालय के अधीन काम करने लगा उन्नीस सौ इकसठ में। और शिक्षा मंत्रालय के अधीन वैज्ञानिक एवं तकनीकी शब्दावली आयोग, वैज्ञानिक एवं तकनीकी शब्दावली आयोग, शब्दावली आयोग काम करने लगा। किसके तहत? तो शिक्षा मंत्रालय। पूरी कहानी आप सबको समझ में आ गई? कोई कंफ्यूजन है? मुझे लगता है कोई कंफ्यूजन नहीं होगा। तो मैंने आप सबको एक कहानी के माध्यम से, और कहानी शुरू कहां से हुई थी? कहानी शुरू हुई थी उन्नीस सौ पचपन, ठीक है, संविधान लागू होने के पांच साल बाद गठन हुआ पचपन में, और फिर वहां से काम होते होते उनसठ में पहुंचा, और फिर उनसठ से इकसठ में आया, और इकसठ में इन्होंने अपना काम कर दिया राष्ट्रपति में। ठीक है, प्रथम राजभाषा आयोग और संसदीय राजभाषा समिति का गठन संविधान के किस अनुच्छेद के तहत किया गया था? प्रथम, ठीक है, अभी हमने आपको बताया था इस अनुच्छेद के विषय में तीन सौ चौवालीस किसके तहत, तीन सौ चौवालीस तीन सौ चौवालीस के तहत यह काम किया गया। ठीक है, राष्ट्रपति पांच वर्ष के बाद और उसके हर दस वर्ष बाद जो राजभाषा आयोग का गठन करे। ठीक है, पहला जो आयोग गठित होगा वो पांच वर्ष के बाद होगा, यानी उन्नीस सौ पचास में संविधान लागू हुआ तो पहला इसीलिए उन्नीस सौ पचपन में होगा और उसके बाद हर दस साल पे इस आयोग का गठन किया जाएगा। और ये कहां पर बात की गई, चली थी भाई अमित जी नौ बजे आप आए नहीं, तो ये यहां पर दस वर्ष के लिए बात की गई, तीन सौ चौवालीस राइट। इस अनुच्छेद में कहा गया है कि संघ का यह कर्तव्य होगा कि वह हिंदी भाषा का प्रसार बढ़ाए। हिंदी भाषा के प्रचार प्रसार का काम किसका होगा? सेंट्रल गवर्नमेंट का होगा, ये उसका उत्तरदायित्व होगा। तो सबसे अंत में अब बड़ी आलोचना होने लगी केंद्र सरकार की, मतलब मैं अपने ट्रिक के तहत आपको कह रहा हूं कैसे याद कर सकते हैं। उन्होंने कहा कि यार भाई आप तो कुछ प्रचार प्रसार के लिए सोच ही नहीं रहे हैं, हिंदी के प्रचार प्रसार के लिए सेंट्रल गवर्नमेंट होकर आपको कुछ सोचना चाहिए ना। तो तीन सौ तिरालीस से शुरू करते करते तीन सौ तिरालीस, चौवालीस, पैंतालीस, छियालीस, सैंतालीस, अड़तालीस, उनचास, सबसे अंत में उनको लगा कि यार बहुत गड़बड़ हो रहा है। फिर उन्होंने कहा कि भैया तीन सौ इक्यावन में यह निर्धारित किया गया कि संघ का यह कर्तव्य होगा कि वह हिंदी भाषा का प्रसार करे, उसका विकास करे और भारत की मिलीजुली संस्कृति के सभी तत्वों की अभिव्यक्ति का माध्यम बन सके। इस प्रकार से आठवीं अनुसूची में देखिए मेन समस्या क्या हुई, तीन सौ इक्यावन जब उन्होंने कहा कि भैया ऐसा है कि हिंदी जो है उसके प्रचार प्रसार का काम संघ करेगा, यानी कि सेंट्रल गवर्नमेंट करेगा, हिंदी को राजभाषा घोषित कर दिया गया। तो पूरे देश में बड़ा संघर्ष आ गया। कोई तमिल को कह रहा है कि राजभाषा घोषित करो, कोई तेलुगु को कह रहा है। भारत में भाषाओं को लेकर बड़ा विवाद मच गया। बहुत सारे राज्यों का गठन भाषाओं के आधार पर हुआ। तो इस लड़ाई को खत्म करने के लिए इस लड़ाई को खत्म करने के लिए आठवीं अनुसूची का निर्माण किया गया और इसमें सभी राज्यों की सभी राज्यों की जो महत्वपूर्ण भाषाएं थीं उनको सम्मिलित करके राजभाषा वाले विवाद को समाप्त किया। यानी आठवीं अनुसूची के तहत जिस भी राज्य की भाषा को लेकर संघर्ष की स्थिति आती थी और वो भाषा वहां पर प्रचलित थी, महत्वपूर्ण थी, तो उसको आठवीं अनुसूची में जगह रख देते थे कि भाई जो राजभाषा को लेकर विवाद चल रहा है वो समाप्त हो जाए। तो यहां पर कहा गया कि आठवीं अनुसूची में विनिर्दिष्ट भाषा भारत की अन्य भाषाओं के प्रयुक्त रूप, शैली और पदों को आत्मसात करते हुए जहां आवश्यक या वांछनीय हो वहां उसके शब्द भंडार के लिए मुख्यतः संस्कृत और गौणतया अन्य भाषाओं के शब्द ग्रहण किए जाएं। तो बाईस भाषाओं के जो शब्द हैं, अगर वो अच्छे शब्द हैं, प्रायोगिक शब्द हैं, तो उनको हम हिंदी में एक्सेप्ट कर सकेंगे और यह कार्य किसका होगा? Central government. पूरी कहानी आपको समझ में आ गई होगी कि क्यों ऐसी राजनीतिक स्थितियां उपजी। अंग्रेजी के व्यामोह से पिंड छुड़ाना स्वराज्य का अनिवार्य अंग है, यह कथन किसका है? थोड़ा फटाफट करेंगे अब। महात्मा गांधी कहते हैं कि अंग्रेजी के व्यामोह से पिंड छुड़ाना स्वराज्य का अनिवार्य, स्वराज्य शब्द आ गया, स्वराज्य की अवधारणा गांधी जी की थी, तो बहुत आसानी से इसका जवाब आप दे सकते हैं। सन उन्नीस सौ पचपन में गठित प्रथम राजभाषा आयोग में सदस्यों की कुल संख्या कितनी थी? तो अभी अभी हम लोगों ने देखा था प्रथम वाले में इक्कीस थी और जब संसद के द्वारा वही रखा गया तो उसमें तीस। इसके बीजी खेर थे उन्नीस सौ पचपन में, छप्पन में उन्होंने अपना काम सौंपा, सत्तावन में राष्ट्रपति ने संसद में रखा, उनसठ में जीबी पंत ने अपना काम शुरू किया और इकसठ में दो राज उन्होंने आयोग का गठन किया। ये कहानी थी। राजभाषा अधिनियम उन्नीस सौ तिरसठ में कुल कितनी धाराएं हैं? राजभाषा अधिनियम उन्नीस सौ तिरसठ, तो इसमें कुल नौ धाराएं हैं। राजभाषा अधिनियम उन्नीस सौ तिरसठ में कुल कितनी धाराएं हैं अगर ये आपसे पूछा जाए तो इसमें कुल नौ धाराएं हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, राजभाषा संकल्प कब पारित हुआ? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है राजभाषा। तो राजभाषा संकल्प उन्नीस सौ अड़सठ में पारित हुआ। कब पारित हुआ? तो राजभाषा संकल्प जब पारित हुआ उन्नीस सौ अड़सठ में हुआ। इसकी डेट बहुत याद रखिएगा, राजभाषा संकल्प उन्नीस सौ अड़सठ। राजभाषा नियम कब बना? राजभाषा नियम कब बना? ये राजभाषा नियम जो बना उन्नीस सौ छिहत्तर में बना। ये सारी डेट बहुत महत्वपूर्ण है, कई बार इनका क्रम लगाने के लिए दे देता है कि इनको क्रम में रखिए। तो राजभाषा नियम कब बनता है? उन्नीस सौ छिहत्तर में बनता है। अब इसको फिर से करवा देंगे। किसमें केंद्रीय सरकार के कार्यालयों को तीन वर्गों में बांटा गया है?
अभी अभी मैंने आपको तीनों वर्ग बताए थे। तो राजभाषा नियम उन्नीस सौ छिहत्तर, राजभाषा संकल्प उन्नीस सौ अड़सठ, राजभाषा अधिनियम उन्नीस सौ तिरसठ, तीनों में ही केंद्रीय सरकार के कार्यालयों को तीन वर्गों में बांटा गया है। सही बात है? बताइए। नहीं, सभी नहीं है। देख लो, घनचक्कर बन गए हो ना, मुझे ये लग गया कि चेक कर लूं नींद आप सबकी। नींद में हो गुरु सब लोग, गलत बताया है मैंने। उन्नीस सौ छिहत्तर राइट आंसर, ठीक है, उन्नीस सौ छिहत्तर राजभाषा नियम उन्नीस सौ छिहत्तर। देश भर की केंद्रीय सरकार के कार्यालयों में कितने वर्गों में बांटा गया, ये आप सब जानते हैं, तीन वर्गों में, क ख ग। निम्नलिखित में केंद्रीय सरकार के कार्यालयों का अनुपयुक्त विभाजन है। क वर्ग भी है, ख वर्ग भी है, ग वर्ग भी है। घ वर्ग का कोई विभाजन नहीं क्योंकि तीन ही वर्ग है। क वर्ग के क्षेत्र में कौन से राज्य आते हैं? तो क वर्ग के क्षेत्र में उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, राजस्थान, बिहार। बताइए, अभी अभी मैंने बताया था, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, राजस्थान, बिहार। ई ऑप्शन होता सभी, तो राइट आंसर हो जाएगा इनमें से सभी जो है वह अ वर्ग में आते हैं। नेक्स्ट, ख वर्ग के क्षेत्र में कौन से राज्य आते हैं? ख वर्ग में जहां पर द्विभाषिक नीति का प्रयोग किया जाएगा, पंजाब, गुजरात, महाराष्ट्र, केंद्र शासित चंडीगढ़, अंडमान निकोबार द्वीप समूह, इनमें से सभी, यानी कि इनमें से सभी ये क्षेत्र हैं जहां पर द्विभाषिक नीति का प्रयोग। साहित्य अकादमी की स्थापना कब हुई? बहुत आगे बढ़ गए, ठीक है, चौंतीस। ग वर्ग के क्षेत्र में कौन से राज्य आते हैं जहां पर अंग्रेजी में पत्र व्यवहार किया जाएगा, वो ग वर्ग के अंतर्गत आते हैं। पश्चिम बंगाल, उड़ीसा, उत्तर पूर्व के क्षेत्र, द्रविड़ भाषी क्षेत्र, यानी कि उपयुक्त सभी, ये राइट आंसर। साहित्य अकादमी की स्थापना कब हुई? ये बहुत बढ़िया प्रश्न है। साहित्य अकादमी की तो उन्नीस सौ चौवन में भारतीय भाषाओं और साहित्य को संरक्षित करने के लिए साहित्य अकादमी की स्थापना की गई। राइट आंसर उन्नीस सौ चौवन।
National Book Trust, National Book Trust N B T की स्थापना कब की गई? उन्नीस सौ सत्तावन में। कब की गई? उन्नीस सौ सत्तावन में। इसकी डेट याद रखिए। साहित्य अकादमी के तीन साल बाद national book trust N B T की स्थापना की। वैज्ञानिक तथा तकनीकी शब्दावली आयोग की स्थापना कब हुई? अभी अभी हम लोगों ने इसकी चर्चा किया था। उन्नीस सौ इकसठ में दो आयोग बने, एक विधि मंत्रालय के तहत, एक शिक्षा मंत्रालय के तहत। ठीक है, तो वैज्ञानिक और तकनीकी शब्दावली आयोग जो है यह शिक्षा मंत्रालय के अधीन काम करता है और राष्ट्रपति ने उन्नीस सौ इकसठ में इसको बनवाया। केंद्रीय हिंदी निदेशालय की स्थापना कब हुई? बहुत महत्वपूर्ण सा सवाल है। तो केंद्रीय हिंदी निदेशालय की स्थापना उन्नीस सौ साठ में कब हुई? केंद्रीय हिंदी निदेशालय की स्थापना उन्नीस सौ साठ में। क्षमा करिएगा। केंद्रीय अनुवाद ब्यूरो की स्थापना कब हुई? केंद्रीय अनुवाद ब्यूरो की स्थापना कब हुई? तो उन्नीस सौ इकहत्तर है। केंद्रीय अनुवाद ब्यूरो की स्थापना कब हुई? उन्नीस सौ इकहत्तर में। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, राजभाषा विभाग की स्थापना कब हुई? राजभाषा विभाग की स्थापना कब हुई? राजभाषा विभाग की स्थापना कब हुई? ये आपका आज का प्रश्न है, क्योंकि एक प्रश्न में सभी प्रश्नोत्तरी में छोड़ता हूं, तो ये आज का प्रश्न है जिसको आपको कमेंट बॉक्स में वीडियो खत्म होने के बाद जवाब देना कि राजभाषा विभाग की स्थापना कब हुई थी? पचहत्तर, छिहत्तर, इकहत्तर या अस्सी। केंद्रीय अनुवाद ब्यूरो किस मंत्रालय के अधीन कार्य करता है? अभी अभी मैंने इसका जवाब दिया था, किस मंत्रालय के अधीन काम करता है? तो यह गृह मंत्रालय के अधीन काम करता है। केंद्रीय अनुवाद ब्यूरो किसके अधीन काम करता है? तो यह गृह मंत्रालय के अधीन काम करता है। साहित्य अकादमी किस मंत्रालय के अधीन है? साहित्य अकादमी शिक्षा मंत्रालय के अधीन है। किसके अधीन है? तो शिक्षा मंत्रालय के अधीन है। राइट आंसर हो जाएगा शिक्षा मंत्रालय। राजभाषा विभाग किस मंत्रालय के अधीन है? राजभाषा विभाग तो यह भी किसके अधीन है? तो गृह मंत्रालय के अधीन काम करता है।
ठीक है, गृह मंत्रालय, right. National book trust की किस मंत्रालय के अधीन काम करता है? नेशनल बुक ट्रस्ट किस मंत्रालय के? तो किताब का काम शिक्षा से जुड़ा हुआ है, तो याद रखेंगे कि नेशनल बुक ट्रस्ट किस मंत्रालय के अधीन कार्य करता है, तो शिक्षा। वैज्ञानिक तथा तकनीकी शब्दावली आयोग किस मंत्रालय के अधीन है? वैज्ञानिक एवं तकनीकी शब्दावली आयोग अभी अभी मैंने बताया कि शिक्षा मंत्रालय के अधीन काम करता है, तो राइट आंसर हो जाएगा शिक्षा मंत्रालय। अमीर खुसरो अपनी किस रचना में हिंदवी शब्द तीस बार और हिंदी शब्द पांच बार देसी भाषा के लिए प्रयोग किए? बहुत महत्वपूर्ण सा सवाल है। तो उनकी एक रचना है खालिक बारी। रचना का नाम क्या है? खालिक बारी। उसमें हिंदवी शब्द का तीस बार और हिंदी शब्द का पांच बार देसी भाषा के लिए प्रयोग उन्होंने किया है। रचना का नाम है खालिक बारी। हिंदी को आम बोलचाल की महाभाषा किसने कहा है? हिंदी को आम बोलचाल की मां महाभाषा किसने कहा है? तो राइट आंसर है जॉर्ज ग्रियर्सन। जॉर्ज ग्रियर्सन ने हिंदी को आम बोलचाल की महाभाषा कहा है। अड़तालीस नंबर, राजभाषा से क्या अभिप्राय है? राजभाषा से क्या अभिप्राय? सरकार कार्यालयों की भाषा, यानी सरकारी कार्यालयों की भाषा, राज्य में बोलचाल की भाषा, राष्ट्रभाषा, संविधान की भाषा। देखिए राजभाषा का मतलब है ऑफिशियल लैंग्वेज, यानी कार्यालयों की भाषा, यानी कामकाज की भाषा। और कामकाज कहां होगा? सरकारी कार्यालयों में। इसीलिए राजभाषा आयोग ने तीन तरह के राज्य बनाए, क ख ग, तीन तरह के कार्यालयों को उन्होंने निर्धारित किया। हिंदी को आर्य भाषा कहकर प्रयोग और प्रचार का विषय बनाने वाले कौन थे? महर्षि दयानंद सरस्वती। महर्षि दयानंद सरस्वती। देखिए अगर टारगेट दिसंबर के लिए यूजीसी नेट का बैच लेना चाहते हैं, U P T G T P G T L T grade J I C प्रवक्ता का बैच लेना चाहते हैं, तो आपके लिए अभी ऑफर है, ठीक है, शायद आज ही तक का है। आप हमसे जुड़ सकते हैं व्हाट्सएप करके, हमारा नंबर है छियानवे अट्ठाईस पंचानवे बानवे सैंतीस। बी पी एस सी के लिए कोई बैच लेना चाहते हैं तब भी आपके लिए बैच उपलब्ध है। एल टी ग्रेड जे आई सी प्रवक्ता, के वी एस एन वी एस के लिए बैचेस उपलब्ध हैं, असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए बैचेस उपलब्ध हैं। आप केवल व्हाट्सएप करके हमारा बैच ले सकते हैं। हमारा नंबर है छियानवे अट्ठाईस पंचानवे बानवे। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। हिंदी को संघ की राजभाषा बनाने का जो प्रस्ताव संसद में पारित हुआ उसके प्रस्तावक कौन थे? पंडित जवाहरलाल नेहरू, पुरुषोत्तम दास टंडन और राजगोपालचारी, गोपाल स्वामी आयंगर।
ये प्रश्न आप बहुत बढ़िया है, देखते हैं कितने लोग सही जवाब देते हैं। फटाफट आप लोग जवाब दीजिएगा। हिंदी को संघ की राजभाषा बनाने का जो प्रस्ताव संसद में पारित हुआ उसके प्रस्तावक कौन? देखिए बहुत ज्यादा विवाद था क्योंकि ज्यादातर लोग जो संसद में थे वो उत्तर भारत के थे, स्वयं प्रधानमंत्री जी वो भी उत्तर भारत इलाहाबाद के थे, ज्यादातर जो नेता थे वो उत्तर भारत के हिंदी भाषी क्षेत्र। तो इसमें एक बड़ी समस्या आई कि ऐसे व्यक्ति को प्रस्तावक बनाया जाए, ऐसा व्यक्ति प्रस्तावक बने जो हिंदी भाषी क्षेत्र से ना हो, तब जो है इसके विवाद की स्थितियां थोड़ी सी कम हो जाए। इसलिए गोपाल स्वामी अयंगर को संविधान में राजभाषा बनाने का जो प्रस्ताव संसद में पारित हुआ उसके प्रस्तावक बने गोपाल स्वामी अयंगर। इस तरीके से इसको याद रखेंगे तो हमेशा आपको याद रहेगा। ईमानदारी से आप बताइएगा कि आपको आज की प्रश्नोत्तरी में मजा आया, आनंद आया कि नहीं आया, नए प्रश्न मिले कि नहीं मिले, और आपने अभी तक जो याद किया था उसमें बहुत सारी चीजें एड ऑन हुई कि नहीं, रिवीजन अच्छे से हुआ कि नहीं हुआ, ये आप सब ईमानदारी से एक बार कमेंट करके बता दीजिए। अगर ये सारी बातें अच्छी थी तो एक बार लाइक कर दीजिए, क्योंकि हम लोग बहुत मेहनत से प्रश्नों को छांटते हैं, टाइप करवाते हैं और फिर आपके लिए लेकर आते हैं। ठीक है, इसी तरीके से एक नया चैप्टर आपके सामने कल लेकर फिर से आएंगे। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, शुभ रात्रि, धन्यवाद।